नमस्कार वाइरल में आपका स्वागत है मैं हूँ वंदना अगरवाल और आप देख रहे हैं वाट्स हाट जिहां इस ख़बर के माद्यम से हम आपको दिखाएंगे वो ख़बरे जिसने सोशल मेडिया में मचा दिया है हंगामा और हो गई है वाइरल वाइरल जिहां इस हफते कौन सी नियूज हुई है वाइरल बल्लवर्ड एक्ट्रेस किर्ती खरबंदा अपने पूल डांस के लिए इस हफते सोशल मेडिया में च्छा गई जब लोगों ने उनसे पूछा इनके पूल डांस के बारे में तो उन्हों ने कहा कि ये इनका पसंदीदा वर्क आउट है उत्तर पदेश के संत कभी नगर जिले में पूलिस का ये कुरूर चेहरा सामने आया और ये वीडियो बना सोशल मीडिया पे वाइरल इस वीडियो में पूलिस वाले एक आटो सवार महिला को चालान का डर दिखा कर अवेद वसेलूई करते नजर आ रही है ये मामला जिले के धनगटा धाना शेत्र में बफीली बाग चौराहे की निकट का है यहाँ पर शेत्र के पीली बाजार से अपने बिमार पती का इलाज करवा कर आटो द्वारा घर वापस आ रही महिला को खाकी का रौब दिखा कर चालान के नाम पर उससे पांस सो रुपए की अवेद वसूली की गई कुंधिए लिए झाल सब्सक्राइब हुग है यहाँ पांस मैं गैसा फेसा ले रहे हैं पहल्सक्राइब जिए हैं तक हएं तक प्रस़े थे कौना पर शचाइब अधरा नक्सक्राइब हो कि पांसे हैं यह तो प्रका कि आगरमिट वैक्या गृफ हुआर है अधैसा पाइसा ले रहे है, जाए पाइसा ले रहे है हेलमेट में क्या है कि यह हेलमेट में क्या है कि गारी रोक लिए किसने आदिस किया पैसा लेनी बोलें दरोगा जी कुछ जरोगा जी का क्या नाम है क्या नाम है दरोगा जी का वंके लिए लिएग ने कि अधिना वहा वहां जी खाना टीख में इसमें आपको हम बैआर माता जी है इंमार दो कॉली पुली दवाई कराके दवा कराकि नालिमार तको पॉमगाड 500 कि पांसो किना लिए तका आपागू बता होता है पांसो लिये है सोशल मीडिया पर दुर्लप साप का ये वीडियो अभी वाइरल हो रहा है इस वीडियो को सांजा किया है IFS अधिकारी सुशानता नंदा ने इस साप की खास बात ये है कि इसके दो सेर चार आखे और दो जुबान है पर शरीर सिर्फ एक है सोशल मीडिया में इंडोनेशिया का अभी ये वीडियो काफी वाइरल हो रहा है इस वीडियो में बंदर को मोटर साइकल चलाते वे और बाद में एक बच्चे को खसीटते वे नजर आ रहा है इस वीडियो में बंदर पहले मोटर साइकल चलाते वे और बाद में एक बच्चे को खीचते वे नजर आ रहा है इस वीडियो के लिए अलग-अलग लोगों की अलग-अलग प्रतिक्रिया है पैटा ने इस बात के प्रिष्टी करते वे कहा है कि अगर ध्यान से देखा जाए तो बंदर को रसी से टाना जा रहा है और ये उस बच्चे के लिए काफी खतरनाक साबित हो सकता था सोशल मेडिया पे एक वीडियो जिसके वीव हुए है 12 मिलियन जीहाँ ये वीडियो और कुछ नहीं है इसमें नज़र आ रहा है एक पत्तक जो कि अपने खाने में से खिला रहा है मचलियो को आज की वक्त जहां इंसान इंसान की मदद नहीं करता वहां बतक मचलियों को खाना खिला रहा है इस वीडियो को देखकर आपके भी चेहरे पे मुस्कान आ जाएगी लोकडाउन का वक्त कुछ लोगों के लिए शैद बहुत पहाड जैसा होगा लेकिन कई लोगों ने और कई फिल्मी हस्तियों ने इसे बहुत दिल्चस्प बना दिया है जी हाँ टिक टॉक पे वो बना रही है वीडियो और ये वीडियो हो रहा है वाइरल विश्वास नहीं होता आपको चलिए हम आपको दिखाते हैं कि कौन से वीडियो ने टिक टॉक का रिकॉर्ड थोड़ा और छा गए वो सोशल मेडिया पे अरे पुत्र घायल तो मैं हुआ हुआ है अपमान तो मेरा हुआ है अपमान तो हुआ है मेरे पुर्वचों का और दो मैं पुर्ण तो हुआ है अपमान इसे कभी जाता था यश्टा था याल यवँ मेरे लिए है जो आपको वह इख वह अपमान तो कि मैं ने पुर्णशन ने एख विए बेबे, मैंनों आए दाचा तेरी आइडी किथे किथे बना रहे हैं, अचा टेकटॉक ते ठीका, दूजी, दूजी खेसबॉक, ओ खेसबॉक नी फेसबॉक, तीजी, तीजी टैटूब से, ओ टैटूब नी बेबे, ओ यूट्यूब हों दिया, अचा होर, जब थी टाइसोग तीजी जब आवा, तीजी तीजी गाराए सुन, दो मिद ही पर रुकियो, मैं एक बार होकर रहा, कहा रहे है? अरे भूदा सा सुसू कर गी आ रहा हूँ अरे तू पूरा ही कर के आई हो ना बाखी बच्चे वेगा जलदीरा बनाऊंगी मैं की बड़ी गए हां जी वस रास्ते में हूँ निए वो थोड़ा पैरों में दर्द हो गया था तो रेस्ट करने के लिए मैं रुग गया था हां हां मैं जल्दी आता हूं चलो बाई excuse me मुझे कीतर बजा के गाना गाने का बहुत शौक है थोड़ा बहुत गाभी लेती हूं मैं अपना पैर दे दोगे मैं थोड़ा का के सुनाती हूं नहीं इसकी कोई ज़रोग नहीं प्लीज आरिशोफ हां मेरे किसमत के हार एक पन्ने पे मेरे जीते जी बाद मरने के मेरे हर एकल हर एक लमहे में तू लिख दे मेरा उसे ऐ खुदा ऐ खुदा जब बना शुक्ता ही बना ओए मेरे मागरमठ सुन तुम्हारी मम्मी ते पूछा उन्होंने बताया कि तुम सिर्फ कॉलेच रहते हो अगरे हफते फिर से मिलेगी आपसे वंदना अगरवाल लेकर कुछ और वाइरल हुई ख़वरों को तब तक के लिए इंतजार कीजिएगा और हर रवी बार हमसे मिलना मत भूलिएगा देखते रहे क्या है वाइरल इस चैनल के सभी वीडियो को देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ नोटिफिकेशन पाने के लिए राइट में बेल बटन को दबाना ना भूलें